जानेंगे इंडिया में किस किस तरह का फॉरेस्ट मिलता है। मुझे पता है कि सारे तरह का फॉरेस्ट कवर अप नहीं हो पाएगा और जितने भी फॉरेस्ट होंगे उसका जो मेन वर्ड होगा, मेन जो कीवर्ड होगा वो इंग्लिश में होगा, बट मैं उसको हिंदी में डिफाइन करने का कोशिश करूँगा। तो स्टार्ट करते हैं। इंडिया में काफ़ी तरह का फॉरेस्ट मिलता है, काफ़ी तरह का जंगल मिलता है। जैसे कि केरल में अगर जाएंगे तो वहाँ पर रेन फॉरेस्ट मिलता है, ठीक है। अगर हम लोग लद्दाख में जाएंगे तो वहाँ पर पहाड़ी तरह का जंगल मिलता है जिसको हमको अल्पाइन पैस्चर्स बोल सकते हैं। राजस्थान में जाएंगे तो वहाँ पर डेजर्ट मिलेगा, ठीक है। और अगर हम लोग नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलेगा। तो आखिर फॉरेस्ट क्यों अलग-अलग होता है? तो फॉरेस्ट अलग-अलग होने के कारण है कि वहाँ का क्लाइमेट, वहाँ का जो वातावरण है वो अलग है, वहाँ का जो सॉयल का सिस्टम है वो अलग है, वहाँ का जो ज़मीन का तरीका है वो अलग है, वहाँ का जो हाइट है सी लेवल से वो अलग है, इसलिए वहाँ का फॉरेस्ट अलग-अलग होता है। तो इसलिए हम लोग अलग-अलग फॉरेस्ट के बारे में जानना चाहेंगे। तो पहला है हम लोगों का ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, मतलब कि ऐसा फॉरेस्ट जो कि वेट जगह पर मिलता है, ऐसा फॉरेस्ट जहाँ पर पानी बहुत पड़ता है। ये फॉरेस्ट का फोटो है, आप देख सकते हो कितना हरा भरा है। एवरग्रीन का मतलब हमेशा वहाँ पर ग्रीन होगा, कहाँ वहाँ पर कभी भी सूखा नहीं होगा, हमेशा वहाँ पे पानी वगैरह पड़ते रहेगा तो वहाँ पे पेड़ हमेशा ग्रीन रहेगा। ये इंडिया में कहाँ पर मिलता है? तो वेस्टर्न घाट्स में। आप लोग मैप निकालो इंडिया का, वहाँ पर वेस्टर्न घाट कहाँ पर है लोकेट करो, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स लोकेट करो। अब यहाँ पर जो पेड़ मिलते हैं वो काफ़ी लंबे लंबे होते हैं, काफ़ी बड़े बड़े होते हैं और स्ट्रेट होते हैं। यहाँ पर जो पेड़ मिलते हैं उनमें से कटहल का, फिर बेटल नट जो आपका सुपारी बनता है, जामुन, मैंगो, ये सब का पेड़ काफ़ी यहाँ पर मिलता है। यहाँ पे तीन तरीका का स्ट्रक्चर बनता है। पहले सबसे ऊपर जैसे कि ये पेड़ है, ये सबसे ऊपर, इससे नीचे यहाँ पर एक पेड़ रहता है और छोटा-छोटा जो है वो छोटा-छोटा जो पेड़ रहेगा वो, तो तीन तरह का स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं हम लोग सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट का, मतलब कि ऐसा फॉरेस्ट जो कि इस प्रकार दिखता हो। यहाँ पर देखो आप, काफ़ी हरा भरा तो है बट बीच बीच में यहाँ पर खाली जगह भी है, ठीक है। ये सब पेड़ भी आप देख सकते हो। तो सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट ये कहाँ पे मिलता है? ये भी आपका वेस्टर्न घाट में, अंडमान निकोबार आइलैंड और ईस्टर्न हिमालयाज, मतलब जो नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है वहाँ पर मिलता है। ये इसमें क्या होता है कि जो डेसिडियस फॉरेस्ट है, मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट और वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट, दोनों का मिलावट होता है। और यहाँ का जो फॉरेस्ट है काफ़ी घना होता है और अलग-अलग तरीके के यहाँ पर पेड़ मिलते हैं। जैसे ये आप पेड़ देख। और अब हम लोग जानेंगे ट्रॉपिकल मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में। तो यहाँ पर जो आप फॉरेस्ट देख रहे हो ये उतना घना तो आपको नहीं दिख रहा होगा, काफ़ी ज़मीन खाली दिख रहा होगा। तो यही फीचर है मॉइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट का। ये इंडिया में हर जगह मिलता है, बस इंडिया का वेस्टर्न पार्ट, राजस्थान वाला एरिया, गुजरात वाला एरिया और north western part Jammu Kashmir वाला एरिया, वहाँ पर छोड़ करके पूरा इंडिया में ये लगभग मिलता है। जो इसके बड़े-बड़े पेड़ होते हैं वो क्या करते हैं, गर्मी महीने में या फिर जहाँ पर पानी वगैरह नहीं पड़ रहा है वहाँ पर पतझड़ होने लगता है, पत्ता उसका झड़ने लगता है। जैसे आप देखे होंगे, अगर आप जानते होंगे तो स्प्रिंग सीजन में नया नया पत्ता आता है और गर्मी सीजन में जब बहुत ज़्यादा बारिश वगैरह नहीं होता तो पत्ता झड़ जाता है। तो ये एक कैरेक्टरिस्टिक है आपका मॉइस्ट एसिडियस फॉरेस्ट का। यहाँ पर एवरग्रीन यहाँ पर एवरग्रीन श्रब्स का अंडरग्रोथ होता है और जो पेड़ होते हैं वो ज़्यादा बड़े नहीं होते बट शॉर्टर होते हैं, छोटे छोटे पेड़ होते हैं, जैसे कि साल हो गया, टीक हो गया। हालांकि यहाँ पर मैंगो भी मिलता है, बैम्बू भी, बांस भी मिलता है, रोज़वुड भी मिलता है, ठीक है। और इसका जो ट्रीज़ है वो एवरग्रीन से थोड़ा छोटा ही रहता है। फिर हम लोग बात करते हैं लिटोरल और स्वैम्प का। तो लिटोरल और स्वैम्प में जैसे आप देख सकते हो और देख के पहचान भी सकते हो कि यहाँ पर पानी है और यहाँ पर जंगल है, तो इसको हम लोग बोल सकते हैं लिटोरल और स्वैम्प। ये कहाँ मिलेगा? तो ये मिलेगा अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में। फिर आप लोग मैप निकालो इंडिया का और अंडमान निकोबार को आइलैंड को मार्क करो। फिर गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा डेल्टा जो होता है, जहाँ पर उसका पानी वगैरह आता है, जहाँ पर फर्टाइल सॉइल होता है। और ये जो पेड़ होते हैं इनका जो रूट्स होता है वो काफ़ी सॉफ्ट टिश्यू को कंटेन करता है, काफ़ी सॉफ्ट टिश्यू रहता है उसका। क्यों? क्योंकि वो वाटर में, पानी में जा कर के सांस ले सके, ब्रीथ कर सके, इसलिए अगर वो उस पानी में सांस नहीं लेगा तो वो मर जाएगा। ये फोटो है ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट का, ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट का। यहाँ पर आप देखो पेड़ ज़्यादा घना नहीं है, दूर दूर में पेड़ है और बहुत छोटा छोटा पेड़ है। ये आ, इंडिया में हर जगह मिलता है और नॉर्दर्न पार्ट अगर छोड़ दें और नॉर्थ ईस्ट को छोड़ दें तो ये इंडिया में लगभग हर जगह मिलता है, जैसे कि मध्य प्रदेश में, गुजरात में, आंध्र प्रदेश में, कर्नाटका में, तमिलनाडु में, ठीक है। अब इसका पेड़ जैसे हम देख करके ही समझ गए कि ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं होता है और 25 मीटर से ऊपर ये ज़्यादा नहीं होता है। कॉमन ट्रीज़ यहाँ पर कौन कौन सा है? साल हो गया और एकेसिया का एक वैरायटी और बांस, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग थॉर्न फॉरेस्ट के बारे में। तो थॉर्न फॉरेस्ट मतलब कांटा वाला फॉरेस्ट, जहाँ पर कांटा वाला पेड़ मिल मिलता है। थॉर्न फॉरेस्ट कहाँ पे मिलता है? जहाँ पर ब्लैक सॉइल होगा, जैसे कि नॉर्थ इंडिया में, वेस्टर्न इंडिया में, सेंट्रल इंडिया में, साउथ इंडिया में, महाराष्ट्र रीजन में, गुजरात रीजन में, ठीक है, आंध्रा रीजन में, तेलंगाना रीजन में। और यहाँ का जो ट्रीज़ है वो ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, वो 10 मीटर से ज़्यादा ऊपर नहीं ग्रो करता है, ठीक है, वो 10 मीटर से कम ही ग्रो करता है। एग्जाम्पल कैक्टस, सबसे बड़ा एग्जाम्पल कैक्टस हो गया, स्पर्ज हो गया, केपर हो गया, बेल का पेड़ हो गया, ये सब आपका क्या है, ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट ही है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में। ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट कहाँ मिलता है? तो तमिलनाडु में। आप अपना मैप में तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और कर्नाटका कोस्ट को मार्क कर लो। और यहाँ का जो पौधा होता है, इसका जो पत्ती होती है वो काफ़ी हार्ड होता है और इसका जो फ्लावर्स होता है वो काफ़ी सुगंध देता है। और इसके साथ में कुछ कुछ डेसिडियस फॉरेस्ट भी, डेसिडियस पेड़ भी रहते हैं। किसके साथ में? ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट के साथ में। फिर हम लोग बात करेंगे सब tropical dry evergreen forest के बारे में।
ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है, ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट में काफ़ी देर तक गर्मी और गर्म सीज़न रहता है, काफ़ी लंबा लंबा, और जो कोल्ड सीज़न रहता है वो भी काफ़ी रहता है, मतलब कि विंटर भी काफ़ी बड़ा और जो आपका समर है वो भी काफ़ी बड़ा रहता है, ठीक है। इस कारण से इस पेड़ में जो लीव्स होते हैं, जो पत्ते होते हैं, वो काफ़ी साइन करते हैं और उसका ऐसा लगता है देखने में कि ये काफ़ी ज़्यादा वार्निश किए हुए हैं, मतलब कि वार्निश किया हुआ। तो और ये फॉरेस्ट जो होते हैं वो कहाँ पर मिलते हैं? ये मेनली शिवालिक हिल्स में, ठीक है। आप मैप में पता करो शिवालिक हिल कहाँ पर है। और जो हिमालयाज़ का फुट हिल है, मतलब कि आपका उत्तराखंड रीजन, आपका उत्तर प्रदेश वाला रीजन, उत्तर प्रदेश का जो अपर पार्ट है वो रीजन, और ये उत्तर प्रदेश का जो अपर वाला पार्ट है वहाँ से लेकर के हज़ार मीटर तक ये sub tropical dry evergreen forest आपको देखने को मिलेगा। अब हम लोग वहाँ तक पहुँच गए तो पहाड़ पे भी चढ़ जाएं, तो पहाड़ पे ऐसे ही चढ़ेंगे, वहाँ हम लोग को मिलेगा mountain wet temperate forest. Mountain wet temperate forest ये कहाँ पर मिलता है? नेपाल में, अरुणाचल प्रदेश में। और यहाँ पर अगर आपको ये खोजना है तो आपको कम से कम साल भर में आ, 200 सेंटीमीटर का वर्षा चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर नॉर्थ में अगर हम लोग आएंगे तो तीन लेयर का फॉरेस्ट मिलता है। सबसे बड़ा वाला जो ऊपर वाला जो लेयर है उसमें आता है कैनिफोरस फॉरेस्ट, दूसरा वाला में आता है डेसिडियस का पेड़ जैसे कि ओक हो गया, साल हो गया, और लोएस्ट वाला में आएगा रोहिडेंड्रॉन और चंपा का पेड़। चंपा आपका पता है ना, फूल वगैरह बड़ा उसका फेमस होता है। और साउथ में अगर आएंगे तो साउथ में हम लोग को मिलेगा नीलगिरी हिल्स में, ठीक है। पहाड़ पे देखो नीलगिरी हिल्स में, जो कि केरल में मिलता है। आप लोग नीलगिरी हिल्स और केरल कहाँ पर है मैप में मार्क करो। फिर फॉरेस्ट अगर नॉर्दर्न रीजन में अगर हम बात करें और साउदर्न रीजन में अगर बात करें तो नॉर्दर्न रीजन वाला ज़्यादा घना होता है सदर्न रीजन वाले के तुलना में। और रोहिडेंड्रॉन और रोहोडो रोहोडोडेंड्रॉन और एक वैरायटी का ग्राउंड का फ्लोरा, मतलब कि जो ग्राउंड पे पौधा मिलता है वो भी वहाँ पर साउथ इंडिया में मिल सकता है। फिर बात करें हम लोग Himalaya specifically Himalayan moist temperate forest के बारे में, तो आ, तो इसको हम लोग हिमालय को दो भाग में बांट देते हैं। पहला आता है वेस्टर्न हिमालय, दूसरा आता है ईस्टर्न हिमालय। वेस्टर्न सेक्शन में जो ट्रीज मिलेगा, जो पेड़ मिलेगा, उसका पत्ता काफ़ी चौड़ा पत्ता होगा, ठीक है, जैसे कि brown oak, walnut, rhododendron etcetera, ठीक है। ईस्टर्न हिमालय का बात करें जहाँ पर हे, जो रेनफॉल है वो काफ़ी ज़्यादा हेवी होता है और वहाँ पर जो वेजिटेशन है, जो पेड़ पौधा है वो काफ़ी ज़्यादा डेंस होगा, काफ़ी ज़्यादा घनत्व होगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होता है। फिर हम लोग बात करें मॉइस्टल मॉइस्ट alpine स्क्रब के बारे में, तो मॉइस्ट alpine स्क्रब का मतलब क्या हो गया, जो पहाड़ पे पानी वगैरह पड़ता है और वहाँ पे जो स्क्रब है वो कहाँ पे मिलेगा, हिमालय में मिलेगा।
या फिर बड़े बड़े जो पहाड़ होते हैं, छोटा छोटा जो आपका पर्वत होता है म्यांमार बॉर्डर के तरफ north India, north east India में, वहाँ पर मिलेगा। इस पे लो स्क्रब होता है और डेंस एवरग्रीन फॉरेस्ट होगा, ठीक है। और यहाँ पर सबसे ज़्यादा पेड़ पौधा क्या मिलेगा, रोडोडेंड्रॉन और बिर्च का बारे में, ठीक है। मोजेज और फर्न जो छोटा छोटा पौधा होता है वो पूरा ग्राउंड को पैचेस में कवर करके रखेगा। और यहाँ पर जो बारिश होता है वो काफ़ी भयंकर होता है, हमेशा होते रहता है। फिर बात करते हैं हम लोग ड्राई अल्पाइन स्क्रब के बारे में, तो ये मिलता है तीन हज़ार मीटर से लेकर के उनचास सौ मीटर तक में, मतलब काफ़ी ऊंचा, काफ़ी ऊंचा में, ठीक है। यहाँ पर मेनली कौन सा ज़्यादा तो यहाँ पर पौधा वगैरह होगा नहीं, तो जो पौधा होता है वो बहुत ज़्यादा बौना होता है, छोटा छोटा पौधा होता है, जैसे कि black juniper, drooping juniper, honeysuckle और जो कश्मीरी विल्लो जिसका बात करें जिससे बैट बनता है वो भी यहीं पर मिलता है। सो हम लोग जान गए कि इंडिया में किस किस प्रकार के पेड़ पौधे मिलते हैं, फॉरेस्ट मिलते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा और अगर आपको लगा कि हाँ इस वीडियो से हमको कुछ सीखने को मिला, तो आप इसको लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हो। कुछ भी बचा बताना है या फिर कुछ भी आपको पूछना है तो आप कमेंट कर सकते हो एंड इस इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। Thank you very much.